Afghanistan पर जब Taliban का कब्जा हुआ तो वहां अचानक हड़कंप मच गया। कई लोग अफगानिस्तान छोड़कर चले गए तो कई लोगों को न चाहते हुए भी अफगानिस्तान में रहना पड़ा। सड़कों पर बंदूक लहराते तालिबानी, जहाज पर लटकते लोग, एयरपोर्ट के उस पार जाने के लिए रोते बिलखते लोग, मंजर बेहद खौफनाक था। लोग हर हाल में अफगानिस्तान छोड़ देना चाहते थे। ऐसा लग रहा था कि मानो अफगानिस्तान अब कभी बस नहीं पाएगा। समय बीता, लोगों ने ना चाहते हुए भी तालिबानी हुकूमत को स्वीकार कर लिया। जिस देश ने अफगानिस्तान की मदद के लिए सबसे पहले हाथ बढ़ाया वो था भारत। अफगानिस्तान अब तक आर्थिक तंगी से गुजर रहा था और भारत लगातार अनाज अफगानिस्तान में भेज रहा था। विश्व खाद्य कार्यक्रम के अनुसार अफगानिस्तान अब भी भुखमरी से गुजर रहा है। वहां उन्नीस मिलियन से अधिक लोग भुखमरी का शिकार हैं। ऐसे में भारत अफगानिस्तान को मदद भेज रहा है। जापानी अखबार निक्केई एशिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान को दरकिनार कर भारत ईरान के माध्यम से महत्वपूर्ण मदद भेजकर अफगानिस्तान में अपने सॉफ्ट पावर को मजबूत कर रहा है। संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम के एक प्रवक्ता ने बताया कि आने वाले महीनों में भारत अफगानिस्तान को बीस हजार मीट्रिक टन गेहूं की मदद भेजने वाला है। ये गेहूं ईरान के चाबहार बंदरगाह के माध्यम से अफगानिस्तान के हेरात क्षेत्र में पहुंचाया जाएगा। इससे पहले भारत ने पाकिस्तान के माध्यम से पचास हजार टन गेहूं का परिवहन करने का प्रस्ताव रखा था। अफगान Taliban के दबाव के बाद पाकिस्तान ने नवंबर दो हज़ार इक्कीस में इस पर सहमति दी और फरवरी दो हज़ार बाईस में भारतीय गेहूं की पहली खेप पाकिस्तान के माध्यम से अफगानिस्तान पहुंचाई गई। बाद में भारत की अपील के बावजूद पाकिस्तान ने समय सीमा बढ़ाने से इनकार कर दिया, आपूर्ति को चालीस हजार टन तक सीमित कर दिया। भारत ने पाकिस्तान की लगातार आनाकानी के बीच ईरान का रास्ता अपनाया और अफगानियों का सहयोग किया। इससे भारत की स्थिति अफगानिस्तान में और मजबूत होगी। तालिबानी प्रवक्ता जबीउल्लाह मुजाहिद ने निक्केई एशिया से कहा कि भारत इस क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण देश है और अफगानिस्तान इसे महत्व देता है। हम भारत के साथ अच्छे, मैत्रीपूर्ण और मजबूत लोगों से संबंध चाहते हैं। अफगानिस्तान की मदद के लिए भारत का आभार। Taliban के इस बयान के बाद भारत अफगानिस्तान के संबंध को लेकर स्थिति सकारात्मक तो नजर आ रही है, लेकिन क्या भारत सचमुच Taliban के साथ संबंध बढ़ाने की कोशिश कर रहा है या फिर सिर्फ मानवीय आधार पर मदद पहुंचाई जा रही है? इसे लेकर किसी तरह की कोई पुख्ता पुष्टि नहीं की जा सकती। ये तो समय ही बताएगा कि भारत का अगला कदम क्या होगा।